तो देखो आज के वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, आप लोग वीडियो को मिस मत करना। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन को। तो देखो इस पर पूछा है which was the first grain used by man, मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज कौन सा था? तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन बी गेहूं एंड बार्ली दिया दोस्तों बिल्कुल सही है, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन बी। और अगर आपको पूछा है दोस्तों जो मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त करने वाला दोस्तों जो लोहा है यानी कि जो है दोस्तों मेटल, वो कौन सा होगा? तो दोस्तों देखो मानव द्वारा सर्वप्रथम यूज करने वाला मेटल हो जाता है कॉपर। इस कॉपर का दोस्तों आविष्कार कितने साल में हुआ था? तो दोस्तों हो जाता है 9000 बीसी में, आप लोग याद रखना दोस्तों। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। तो देखो क्वेश्चन नंबर टू में पूछा है who was the founder of Gupta dynasty, Gupta वंश का संस्थापक कौन था? हाँ दोस्तों आपको बताना पड़ेगा जो गुप्त वंश है इसका संस्थापक कौन था। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। देखो जो गुप्त वंश है दोस्तों गुप्ता डायनेस्टी, इसका जो संस्थापक है हो जाता है श्रीगुप्ता। और अगर आपको पूछा जाता जो आर्य वंश है दोस्तों आर्य डायनेस्टी, इसका दोस्तों संस्थापक कौन है? तो वो जाता है दयानंद सरस्वती। और कितने साल में हुआ था? तो देखो जो दोस्तों आर्य समाज है वो था एटीन, एटीन सेवेंटी फाइव में, कहाँ पर? मुंबई पर। और दोस्तों आपको पता होगा जो ब्राह्मण समाज है, ब्राह्मण समाज का दोस्तों स्थापना किसने किया? तो वो किया था राजा राममोहन राय ने। कितने साल में किया था? तो दोस्तों वो किया था 1828 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री में पूछा है what was the court language of the Gupta rules. आपको बताना पड़ेगा जो गुप्त शासकों का दोस्तों दरबारी भाषा क्या थी। तो जल्दी से आप लोग बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन डी संस्कृत दिया बिल्कुल सही है। Sanskrit was the court language of the Gupta rulers. और देखो अगर आपको पूछा जाता है जो मुगल है दोस्तों, मुगल वंश का जो कोर्ट लैंग्वेज यानी कि दरबारी भाषा है वो क्या होगा? तो देखो वो जाते हैं फ्रेंच। और देखो और अगर आपको पूछा जाए जो मुगल साम्राज्य है ये इसका स्था-, इस, मतलब संस्थापक कौन है, तो वो जाता है बाबर। और जो दोस्तों बुलंद दरवाजा है वो किसने बनाया? तो वो बनाया अकबर ने। कितने में? वो बनाया 1602 में। तो next question, question number four. तो देखो क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा है which ruler of the Gupta dynasty first assumed the title of Magadhiraj. आपको बताना पड़ेगा गुप्त वंश का किस शासक ने सर्वप्रथम माधिराज का दोस्तों उपाधि धारण किया था। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन बी चंद्रगुप्त दिया दोस्तों, प्रथम चंद्रगुप्त, वो सही है, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन बी प्रथम चंद्रगुप्त ने। तो दोस्तों चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। तो देखो इस पे क्या पूछा है, इस पे पूछा गया है who was the king of the Gupta dynasty who prevented the Huns from invading India. आपको बताना पड़ेगा।
गुप्त वंश का दोस्तों वह राजा कौन था जिसने हुनोन को दोस्तों भारत पर आक्रमण करने से रोका? तो देखो दोस्तों आपका इसको आंसर जल्दी से बताना पड़ेगा और दोस्तों कमेंट करके जल्दी से आप लोग आंसर बताइए और वीडियो के एंड में भी दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। तो देखो इस पे पूछा गया है who among the following is also called as Napoleon of India, निम्नलिखित में से किसे भारत का नेपोलियन भी कहा जाता था? तो आपको जल्दी से बताना पड़ेगा, आप लोग जल्दी से लाइव से बताइए दोस्तों। तो देखो जो भारत का नेपोलियन कहा जाता था वो कहा था दोस्तों ऑप्शन डी समुद्रगुप्त को, यानी कि Samudragupta among the following is also called Napoleon of India. तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। तो देखो इस पे पूछा है which university became famous during the Gupta period, Gupta काल में दोस्तों कौन सा विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ था? तो देखो आपको बताना पड़ेगा गुप्त काल में दोस्तों जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ था वो कौन सा था? तो देखो निम्नलिखित में से ऑप्शन है दोस्तों, आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन सी नालंदा दिया दोस्तों बिल्कुल सही है, इसका आंसर है ऑप्शन सी नालंदा। तो next question question number eight पर पूछा है फायन किसके शासनकाल में भारत आया था? तो आपको बताना पड़ेगा जो फायन है दोस्तों किसके शासनकाल में भारत पर आया था? तो देखो ये द्वितीय चंद्रगुप्त के शासनकाल में दोस्तों भारत पर आया था, यानी कि इसका आंसर है ऑप्शन डी। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। तो देखो क्वेश्चन नंबर नाइन पर पूछा है वेयर वाज फायन फ्रॉम, जो फायन है दोस्तों कहाँ का रहने वाला था, आपको बताना पड़ेगा। फायन दोस्तों कहाँ का रहने वाला था, जल्दी से आप लोग आंसर बताइए। तो देखो भूटान, अमेरिका, चाइना या दोस्तों बर्मा, जल्दी से आप लोग आंसर बताइए। तो देखो जिन्होंने कहा दोस्तों फायन चाइना का रहने वाला था दोस्तों बिल्कुल सही है, इसका आंसर हो जाता है दोस्तों ऑप्शन सी चाइना। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन को। तो देखो क्वेश्चन नंबर टेन में पूछा है which is called the golden age of the Indian culture, भारतीय संस्कृति का दोस्तों स्वर्ण युग है दोस्तों वो किसे कहा जाता है, आपको बताना पड़ेगा। जल्दी से आप लोग बताइए, मौर्य काल को या राजपूत काल को या दोस्तों चोल काल को या दोस्तों गुप्त काल को, आपको बताना पड़ेगा। तो जल्दी से आप लोग ऐसे बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो देखो जिन्होंने दिया दोस्तों option D the secret period, यानी कि दोस्तों गुप्त काल को, बिल्कुल सही है, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी स्तूप। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो देखो क्वेश्चन नंबर इलेवन में पूछा है in which period the Dhamek Stupa of Sarnath was built, Sarnath का दोस्तों धमेक स्तूप का निर्माण किस काल में हुआ था, आपको बताना पड़ेगा। जल्दी से आप लोग ऐसे बताइए, मौर्य काल में या दोस्तों कुषाण काल में या दोस्तों सुखा में या दोस्तों गुप्त काल में, आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन डी गुप्त काल में दिया दोस्तों बिल्कुल सही है, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को। तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में पूछा है which one of the following Gupta rulers was the also called as Kaviraj, निम्नलिखित में से किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा जाता था, आपको बताना पड़ेगा। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन सी समुद्रगुप्त दिया दोस्तों, बिल्कुल सही है। आप लोग ने दोस्तों बिल्कुल सही कहा, Samudragupta one of the following Gupta rulers was also called as Kaviraj. तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन को। तो देखो क्वेश्चन नंबर थर्टीन में पूछा है which Chinese traveller come to India during the time of Harshavardhana. Harshavardhan के समय दोस्तों कौन सा चीनी यात्री भारत पर आया था? तो जल्दी से आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। हर्षवर्धन के समय पर दोस्तों कौन सा चीनी यात्री भारत पर आया था? तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन डी दिया दोस्तों बिल्कुल सही है, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी। आप लोग दोस्तों नोट कर सकते हो। तो देखो जो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है इस पे पूछा है Harshacharita was written by whom. जो हर्षचरित है दोस्तों किसके द्वारा लिखी गई है आपको बताना पड़ेगा। तो देखो ये लिखा गया है दोस्तों बाणभट्ट के द्वारा, यानी कि इसका आंसर है option B Banabhatta. Next question, question number fifteen. तो देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में क्या पूछा गया, इसमें पूछा गया है दोस्तों चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय को दोस्तों किसने पराजित किया था, आपको बताना पड़ेगा। तो दोस्तों आप लोग जल्दी से लाइव से बताइए दोस्तों इसको पराजित किसने किया था। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन बी नरसिम्हा वर्मन दिया दोस्तों, प्रथम नरसिम्हा वर्मन बिल्कुल सही है, इसका आंसर है ऑप्शन बी प्रथम नरसिंह दोस्तों वर्मन। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को। तो देखो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या पूछा गया है दोस्तों। तो देखो दोस्तों जो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग जल्दी से लाइव से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो देखो जिन्होंने इसके आंसर लाइव चैट में दोस्तों option B Harshvardhan, option D Harshavardhan दिया दोस्तों बिल्कुल सही है, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, यानी कि दोस्तों जो सोलह नंबर क्वेश्चन है इसका आंसर है option D. Next question, question number seventeen. तो देखो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर पूछा है who was the loyal court poet of the empire of Banabhatta. Banabhatta के सम्राट के राजा दरबारी कवि थे। तो देखो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन सी हर्षवर्धन दिया दोस्तों बिल्कुल सही है, इसका आंसर है option C. Next question, question number eighteen. तो देखो जो क्वेश्चन नंबर एटीन है इस पे पूछा है which ruler is called the second Ashoka. आपको बताना पड़ेगा कि शासक को दोस्तों द्वितीय अशोक कहा जाता था। जल्दी से आप लोग ऐसे बताइए। तो देखो जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन डी हर्षवर्धन दिया दोस्तों बिल्कुल सही है, हर्षवर्धन को दोस्तों द्वितीय अशोक कहा जाता था। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की ओर। तो देखो जो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है इस पे पूछा है दोस्तों निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया था। तो आपको बताना पड़ेगा इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से आप लोग लास्ट में बताइए। तो देखो निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया था। जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन ए दिया बिल्कुल सही है, इसका आंसर है ऑप्शन ए। आप लोग नोट कर लो दोस्तों। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को। तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में पूछा है हु डिस्कवर्ड जीरो, जीरो की खोज किसने की थी। तो देखो बहुत ही इजी क्वेश्चन है दोस्तों, आप लोग बचपन में जरूर पढ़े होंगे। जो जीरो है दोस्तों इसकी खोज किसने की है। हाँ दोस्तों जो जीरो इसकी खोज की है आर्यभट्ट ने, यानी कि इसका आंसर है ऑप्शन बी।
Next question, question number twenty one. तो दोस्तों आप लोग जल्दी से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को पढ़ो, इसका आंसर क्या होगा जल्दी से आप लोग लास्ट बताइए। तो देखो दोस्तों जिन्होंने इसका आंसर यानी ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन ए दिया बिल्कुल सही है, इसका जो आंसर है हो जाता है ऑप्शन ए। तो चले बढ़ते अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की ओर। तो देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे पूछा है यूज टू ए शेप। दोस्तों देखो शेप करने के लिए इस्तेमाल करने वाली क्या होगा, जल्दी से आप लोग बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो दोस्तों देखो जिन्होंने इसका answer option A convex lens दिया बिल्कुल सही है, इसका जो आंसर है हो जाता है ऑप्शन ए। तो चले बढ़ते हैं next question, question number twenty three की ओर। देखो इस पे पूछा है where is the headquarter of International Cricket Council located. आपको बताना पड़ेगा जो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट दोस्तों परिषद का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। तो देखो आपको मालूम होना चाहिए दोस्तों स्थित है दुबई पर, यानी कि इसका आंसर जो है वो जाता है ऑप्शन डी दुबई। तो चले बढ़ते अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे पूछा है in which year Kargil war took place. जो कारगिल युद्ध है दोस्तों किस वर्ष को हुआ था। तो देखो जो कारगिल युद्ध है दोस्तों ये हुआ था नाइनटीन नाइनटी नाइन पर, यानी कि जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन बी दिया बिल्कुल सही है। Next question, question number twenty five. तो देखो हमारे अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे पूछा है जो बद्रीनाथ धाम है दोस्तों किस देवता पे समर्पित है। तो जल्दी से आप लोग ऐसे बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो देखो दोस्तों ये समर्पित हो जाता है विष्णु भगवान को, यानी कि जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन बी दिया बिल्कुल सही है। तो चले बढ़ते अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की ओर। इस पे पूछा है when was the Reserve Bank of India nationalise. तो आपको बताना पड़ेगा जो भारतीय रिजर्व बैंक है दोस्तों इसका जो राष्ट्रीयकरण ये कब हुआ था। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसका जो राष्ट्रीयकरण हुआ था कब हुआ था दोस्तों। हाँ दोस्तों ये था 1949 पर, यानी इसका आंसर जाता है ऑप्शन सी। तो चले बढ़ते अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की ओर। तो देखो हमारे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे पूछा है the headquarters of the International Court of Justice is located in. अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। तो देखो इसका जो मुख्यालय स्थित है यानी कि जिन्होंने इसका आंसर ऑप्शन ए दिया बिल्कुल सही है, इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन ए। तो चले बढ़ते अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की ओर। तो देखो इस पे पूछा है which is the largest man made lake in India. आपको बताना पड़ेगा मानव निर्मित झील निम्नलिखित में से कौन सी है। तो देखो मानव निर्मित झील जो निम्नलिखित में से है वो जाते हैं गोविंद सागर, यानी कि इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन डी। तो चले बढ़ते अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की ओर। तो देखो इसके आंसर मैंने आपको पहले बताया था, आप लोग जल्दी से बताइए। Name the Mughal empire who shift his capital from Delhi to Fatehpur Sikri. आपको दोस्तों उस मुगल बादशाह का नाम बताना पड़ेगा जिसने अपनी राजधानी दोस्तों दिल्ली से फतेहपुर सीकरी स्थानांतरित किया था। तो देखो वो मुगल बादशाह हो जाता है ऑप्शन बी अकबर। और दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए जो मुगल साम्राज्य की नींव ढाली थी वो ढाली दोस्तों किसने, बाबर ने। तो।